दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों
कांग्रेस के चुनावी नतीजे में भी एनडीए आगे, यूपीए पैंतीस सीटें पीछे। जी हां दोस्तों, कांग्रेस के चुनावी नतीजे को लेकर के बीजेपी में जश्न का माहौल है तो विपक्ष इसे नकार रहा है। इस बीच कांग्रेस का अपना चुनावी नतीजा सामने आया है। इसके मुताबिक बीजेपी 200 सीटों से नीचे सिमट जाएगी और एनडीए 230 पर रुक जाएगा, जबकि कांग्रेस अकेले 140 सीट पर दर्ज कर सकती है। कांग्रेस के सूत्रों ने बताया है कि पार्टी के सर्वे में यूपीए एक सौ पंचानवे सीटों पर जीत कर रहा है। पार्टी के इस आंतरिक सर्वे के हिसाब से कांग्रेस को उम्मीद है कि वह यूपी, तमिलनाडु, केरल और पंजाब में अच्छा प्रदर्शन कर सकती है। कांग्रेस बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात और हरियाणा में भी बेहतर प्रदर्शन कर सकती है। कांग्रेस का मानना है कि यूपी, बिहार में 15, महाराष्ट्र में 22 से लेकर के 24, तमिलनाडु में 34, केरल में 15, गुजरात में 7, कर्नाटक में 11 से लेकर के 13, पश्चिम बंगाल में 2, मध्य प्रदेश में 8 से लेकर के 10 और हरियाणा में 5 से लेकर के 6, राजस्थान में 6 से लेकर के 7 सीटें जीत सकेगी।
कांग्रेस यह आंकड़े देश के अलग अलग चुनाव क्षेत्र के मौजूद अपने 260 पर्यवेक्षकों को राज्य के प्रभारियों और स्थानीय नेताओं से इकट्ठा किए हैं। कांग्रेस को दक्षिण भारत में अच्छी खबर मिलने की उम्मीद है, जबकि उत्तर प्रदेश में उसे पिछली बार से अच्छा प्रदर्शन मिलने का अनुमान है। कांग्रेस के सर्वे में एनडीए बहुमत से आंकड़ों को नहीं छू सकता है। बीजेपी को 200 सीटें कम मिल सकती है, जबकि एनडीए 270 पर जीत कर सकता है, यानी बहुमत के आंकड़े से 40 सीट कम है। जी हां दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष rahul गांधी ने ईवीएम पर मचे बवाल के बीच पार्टी कार्यकर्ताओं से अपील की है कि और उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि अगले 24 घंटा महत्वपूर्ण है, सतर्क और चौकन रहिए, डरे नहीं, आप सत्य के लिए लड़ रहे हैं, फर्जी चुनावी नतीजों के दुष्प्रभाव के निराश न हो, खुद पर और कांग्रेस पार्टी पर विश्वास रखें, आपकी मेहनत बेकार नहीं जाएगी। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, योगी सरकार का बड़ा ऐलान, मतदान के दिन यानी आज 23 मई को बंद रहेंगे शराब की दुकानें। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव की सभी चरणों का मतदान हो चुका है, 23 मई को मतगणना होगी, यानी आज शुरू हो गई है। मतगणना को लेकर के प्रशासन भी तैयारी शुरू कर दी है। जिला प्रशासन सुल्तानपुर में शराब की दुकानें बंद रहने का फैसला किया गया है।
हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, मोदी की शपथ में आए थे शरीफ, इस बार इमरान की बारी। जी हाँ दोस्तों, 2014 के लोकसभा चुनाव में विजय पताका फहराने के बाद 26 मई को narendra modi प्रधानमंत्री की शपथ लेने जा रहे थे, तो सार्क देश के प्रमुख भी इस मौके पर गवाह बने थे। प्रधानमंत्री narendra modi की पहल पर देश के इतिहास में पहली बार शपथ ग्रहण समारोह में पड़ोसी देशों के राष्ट्राध्यक्ष शामिल हुए थे। अब 2019 के लोकसभा चुनाव के एग्जिट पोल में फिर से मोदी सरकार बनने की भविष्यवाणी की गई है।
ऐसे में अटकने लगनी है कि क्या उसके शपथ ग्रहण समारोह में एक बार फिर से मोदी सार्क देशों के प्रमुखों को आमंत्रित करेंगे। 26 मई 2014 को शाम छह बजे से राष्ट्रपति भवन परिषद में शपथ ग्रहण समारोह शुरू हुआ था। इस मौके पर मोदी ने बुलावे पर पाकिस्तान के तत्कालीन प्रधानमंत्री नवाज शरीफ भी मौजूद हुए थे और सार्क के राष्ट्राध्यक्ष भी मौजूद हुए थे। अगर एग्जिट पोल के नतीजे सच साबित हुए तो सवाल उठता है कि क्या फिर से प्रधानमंत्री मोदी पड़ोसी देशों के प्रमुखों को 2014 की तरह आमंत्रित करेंगे? अगर आमंत्रित करेंगे तो क्या इसमें पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान का भी नाम होगा? तो भी जब पुलवामा के आतंकी हमले में 40 जवान शहीद हो गए थे, होने के बाद रिश्ता बहुत बिगड़ चुका है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, पाकिस्तान भी देखेगा भारत के चुनाव नतीजों को लाइव। उच्चायोग ने किया है खास इंतजाम। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के नतीजे का देश बेसब्री से इंतजार कर रहा है। सिर्फ भारत ही नहीं, पाकिस्तान में भी यहाँ के चुनाव नतीजों को लेकर के बेचैनी है। पाकिस्तान में भारतीय उच्चायोग के नतीजे का लाइव टेलीकास्ट करने का फैसला किया है। इसके लिए तेईस मई को यानी आज इस्लामाबाद में लाइव टेलीकास्ट होगा। आपको बताते हैं कि भारतीय उच्चायोग की ओर से एक जश्न ए जमहूरियत नाम से एक जलसे का भी आयोजित किया जा रहा है, जो 23 मई को 12 बजे से इस्लामाबाद में भारतीय उच्चायोग के ऑडिटोरियम और लॉन्च के स्क्रीन पर की जाएगी, जिसमें से चुनाव के नतीजों का लाइव टेलीकास्ट भी होगा। इसके बाद शाम साढ़े सात बजे से नतीजों पर बहस का भी कार्यक्रम है। आपको बता दें कि भारत के लोकसभा चुनाव का सबसे ज्यादा फर्क किसी पड़ोसी मुल्क को पड़ता है तो वो है पाकिस्तान। यही कारण है कि पाकिस्तान के सभी बड़े मीडिया हाउस चुनाव के हर नतीजे की कवर के साथ ही ओपिनियन ब्लॉग लिख रहे हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर भारत के चुनाव की खूब चर्चा हो रही है। लोकसभा चुनाव के नतीजे 23 मई को सुबह 8 बजे से आएंगे। जी हां दोस्तों, भारत में 90 करोड़ से अधिक मतदाता हैं। इस बार मतदाताओं ने पूरे उत्साह से लोकतंत्र के उत्सव में हिस्सा लिया है और दो हज़ार दो सौ बानवे राजनीतिक पार्टियों ने 8000 से अधिक प्रत्याशियों की किस्मत को 40 लाख से अधिक ईवीएम में कैद कर दिया गया है। तैंतालीस दिन के सात चरणों में हुए इस चुनाव को लगभग एक करोड़ से अधिक कर्मचारियों ने 10 लाख से अधिक पोलिंग स्टेशन का संपन्न कराया गया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, कैसे होती है मतगणना और इस बार नतीजों के लिए क्यों करना पड़ा इतना लंबा इंतजार। जी हां दोस्तों, मतगणना का दिन बेहद तनाव भरा और गर्मा गर्मी भरा रहने वाला है, न केवल राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों के लिए बल्कि मतगणना प्रक्रिया में जुटे कर्मचारियों और अधिकारियों के लिए भी। इस बार मतगणना के लिए ईवीएम भी रिकॉर्ड तादाद में इस्तेमाल किया गया है। अड़तीस दिन चले लोकतंत्र के पर्व में बाईस लाख तीस हजार बैलेट यूनिट और दस लाख तिरसठ हजार कंट्रोल यूनिट और दस लाख तिहत्तर हजार वीवीपैट का इस्तेमाल हुआ है। इसमें कुछ रिजर्व में भी रखे हुए हैं। कई बार उम्मीदवारों की तादाद ज्यादा होने से दोहरे बैलेट यूनिट का इस्तेमाल किया गया है। आपको बता दें कि आयोग के उच्चायुक्त उमेश सिन्हा ने बताया है कि 12 लाख से अधिक ईवीएम में मतदाताओं के मत और उम्मीदवारों की किस्मत बंद है। पूरे देश में दस लाख पैंतीस हजार केंद्र पर मतदान हुआ था। हर जिले में अमूमन एक या दो से जगह कंट्रोल रूम बनाए गए थे, यानी चार हजार से ज्यादा मतगणना केंद्र बनाए गए थे। स्टॉक रूम के चारों ओर सुरक्षा कर्मियों का पहरा है। अंदर और बाहर सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। उसके आउटपुट पर भी पार्टियों और उम्मीदवारों के कार्यकर्ता का पहरा होता है, यानी कई स्तरीय सुरक्षा व्यवस्था चौबीसों घंटे सातों दिन चौकन्ना बंद होता है। वोटों की गिनती भले तेईस मई को सवेरे आठ बजे से होगी, लेकिन कामकाज तो आज रात से ही शुरू हो जाएगा। चुनाव आयोग के प्रोटोकॉल के मुताबिक मतगणना की भी तय सीमा होती है। आयोग की ओर से हरेक मतगणना केंद्र पर इसे फॉलो किया जाएगा। मतगणना की शुरुआत सवेरे आठ बजे से होगी। सबसे पहले पोस्टल बैलेट की गिनती होती है। इसके लिए चार बैलेट तय होते हैं। सभी राजनीतिक दलों या उम्मीदवारों के नुमाइंदे इस मतगणना के गवाह होते हैं। कायदे से हरेक टेबल पर मतगणना कर्मचारी के हरेक राउंड के लिए 500 से ज्यादा बैलेट पेपर नहीं दिए जाते हैं। इसके लिए भले गलत हो निशान या सही हो, बैलेट पेपर अवैध हो जाते हैं। हर एक टेबल पर एक एक ईवीएम भेजी जाती है। इस तरह हर एक विधानसभा क्षेत्र के लिए एक साथ 24 ईवीएम की गिनती एक साथ होती है। अमूमन हर दौरे में 30 से 45 मिनट का समय लगता है। मतगणना टेबल के चारों ओर पार्टियां उम्मीदवारों के एजेंट रहते हैं जो मतगणना पर पैनी नजर रखते हैं। उसके लिए सभी मतदाता अधिकारी फॉर्म सत्रह सी का अंतिम हिस्सा भरते हैं। फॉर्म सत्रह सी का पहला हिस्सा मतदान के पोलिंग एजेंट को मौजूदगी और दस्तक के साथ पोलिंग प्रक्रिया शुरू करते समय भरा जाता है। फिर मशीनों की सीलिंग के साथ अगला हिस्सा भेज दिया जाता है। फिर मतगणना के समय आखिरी हिस्सा भरा जाता है ताकि हर एक चरण में ईवीएम और अन्य मशीनों के सही सलाहन होने का सबूत हो सके। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि आयोग के उच्चायुक्त चंद्रभूषण का कहना है कि कई लोकसभा क्षेत्र ऐसे भी होते हैं जहां 30 से पैंतालीस हजार पोस्टल बैलेट होते हैं। ऐसे में उसकी गिनती के करीबन 8 से 10 घंटे लग जाते हैं। इसके बाद इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफरेबल पोस्टल बैलेट की अगर जाए तो उसकी गिनती भी होती है। इस पर क्यूआर कोड होता है, इसके जरिए गिनती होती है। आयोग के नियमावली के मुताबिक पोस्टल बैलेट और वीवीपैट की गिनती पूरी तरीके से आधे घंटे बाद ईवीएम में दिए गए मतों की गिनती शुरू होती है। इसके लिए हर एक विधानसभा इलाके में हिसाब से सेंटर में चौदह टेबल लगाए जाते हैं। टेबल के चारों ओर जाली और घेराबंदी भी होती है। दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, अब व्हाट्सएप से फेसबुक पर शेयर कर सकेंगे अपना स्टेटस। जी हां दोस्तों, फेसबुक और व्हाट्सएप के यूजर्स के लिए एक बहुत बड़ी सहूलियत मिलने वाली है। फेसबुक के सीईओ मार्क जुकरबर्ग ने हाल ही में कहा है कि व्हाट्सएप मैसेजर और इंस्टा को मर्ज करके क्रॉस प्लेटफॉर्म मैसेज का ऑप्शन दिया जाएगा। ऐसा लगता है कि कंपनी ने इसका काम शुरू कर दिया है। अभी के लिए क्रॉस प्लेटफॉर्म मैसेज को नहीं, लेकिन स्टोरी शेयर का फीचर जारी कर दिया है। हालांकि ये फीचर अभी बीटा बिल्ड में है। आपको बता दें कि वेब बेट इंफॉर्मेशन की एक रिपोर्ट के मुताबिक व्हाट्सएप के नए फीचर आएगा। इस फीचर के तहत व्हाट्सएप स्टेटस को आप सीधे फेसबुक पर शेयर कर सकेंगे। यानी अगर आपने व्हाट्सएप पर कोई स्टेटस डाली तो उसे को फेसबुक स्टोरी भी बना सकते हैं। इसके लिए व्हाट्सएप स्टोरी के लिए नीचे ऑप्शन भी मिलेगा।
इस प्रोटोकॉल के स्क्रीनशॉट भी शेयर किया जा सकता है। इस स्क्रीनशॉट में यह देख सकते हैं कि व्हाट्सएप स्टेटस के नीचे एक ऑप्शन है ऐड टू फेसबुक स्टोरी। यहां टैप करने से स्टेटस ऑफ फेसबुक पर लग सकते हैं, हालांकि आप सभी नहीं है। जी हाँ दोस्तों, यह पूरा उम्मीद है कि अगर आपके फ़ोन में फेसबुक ऐप है और इसे आप यूज़ करते हैं तो आप व्हाट्सएप से सीधे स्टेटस ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा आने वाले समय में मुश्किल है कि व्हाट्सएप ऐप के जरिए फेसबुक पर स्टेट पोस्ट, वीडियो और फोटो भी शेयर कर सकेंगे। गौरतलब है कि व्हाट्सएप ने हाल ही में गूगल के बीटा प्रोग्राम के तहत नया अपडेट सबमिट किया है जो 2.19151 वर्जन का है। ये फीचर अभी पब्लिक नहीं किया गया है। कंपनी इसे इस फीचर के लिए कुछ समय बीटा बिल्ड में रखेगी और इसके बाद इसे पब्लिक करने के लिए शुरू किया जाएगा।